हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंड्स आज मैं बनाने जा रही हूं बहुत ही टेस्टी गे हूंके आटे का चटपटा नास्ता फ्रेंड्स यह नास्ता बहुत ही क्रिस्पी होता है और बहुत जल्दी बन जाता है तो अगर आप कही कर लिये थे बड़े साइज के जिनको मैं इस तरह से मोटा मोटा चौप कर लिया है एक अधरक का टुकडा लिया था मैंने आप जिसको मैं इस तरह से मोटे मोटे टुकडा में तोड़ लिया है चैसे साथ मैंने आपर यह लेसन की कलिया ली है यह इसमें डाल देते हैं अब पानी का यूज नहीं करेंगे और जार का रकन बंद करके इसको अच्छे से पीस लेते हैं और यह देखी इस तरह से मैंने टमाटर अद्रक लेसन को इस तरह से पेश्ट बना लिया है तो अब हम एक बड़ा बरतन लेंगे और यह मैंने आपर एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है आटा इसमें डाल देते हैं बीच में इस तरह से हम जगे बना देते हैं तो जो हमने टमाटर का पेश्ट बना या है उसको हम इसमें डाल देते हैं एक बारीक कटा हुआ मैंने आपर यह प्याज दिया है फ्रेंट्स प्याज को बारीक से बारीक चॉप करें नहीं तो पूरी बेलने में परिशानी होगी एक बारीक कटी भी हरी मिर्च डालेंगे इसको भी मैंने इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है थोड़ी सी मैंने आपने धनिये की पत्तिया नहीं है ये इसमें डाल देते हैं एक त्याई चमच हल्दी का पावडर डालेंगे आधी चमच लाल मेज का पावडर एक त्याई चमच काली मेज का पावडर डालेंगे आदी चमाच नमक डालेंगे, नमक का अपने टेस्ट रिकोर्डिंग डालेंगे और आदी चमाच गरम मसाला डालेंगे, आधी चमाच जीरे डालदेते हैं ऊथोड़ी सी मेनि आपर यह हसंग लिये हुझे हिए पांढ़े जालेंगे से बहुती अच्छा टेस्ट आएगा और अच्छे से हम इसको डो की तरह बना के त्यार कर लेंगे, ये देखिए भी थोड़ा सा सूखा सूखा सा लग रहा है, तो जिसमें मैंने या पर पेश्ट उनाया था, उसी में थोड़ा सा पाणि डालके, इसमें हम बिला देते हैं, अच्छे से इसको गूत लेते हैं, हमे मैं इसमें एश्ट्रा पाई डाले की जिरूत नहीं पड़ी है तो देखिए डो हमारा थोड़ा सा टाइट है तो अब मैंने आपर थोड़ा सा ओईल लिया है आधी चमच इसको डालके अच्छे से इसको मसल लेंगे और मसल मसल के हम इस डो को अच्छे से चिकना बना लेते हैं तो इस तरह से इसको मसल दे जाएंगे यह देखी दो से तीन मिनट मैंने को मसल लिया है अच्छे से सेट हो गया है तो अब हम इसको कवर करके पंद्रे मिनट के लिए छोड़ देते हैं कि पंदरे मिनट हो चुके आठे को रखे हुए हम इसको चेक कर लेते हैं तो देखिए आठ अच्छे से सेट हो गया है तो अभी हम इसको एक दो मिनट के लिए और मसल लेते हैं तो यह देखिए इस तरह से मैंने आटे को अच्छे से सेट कर लिया है तो अब हम इसमें से थोड़ा सा पोर्सल लेंगे और इसको थोड़ा सा इस तरह से हाथ से लंबा कर लेते हैं और इसमें से हम चोटी-चोटी से लोईयां तोड़ेंगे लोईयां आप हमें सापसे थोड़ी से चोटी बड़ी बना सकती है तो इस तरह से हम साही लोईयों को तोड़ लेंगे तो इसी तरह से हम और तोड़ लेते हैं और इनको हम चिकना बना बना के त्यार कर लेंगे इस तरह से तो इसी तरह से मैंने आप रहे देखिए के हातों से भेलेंगे अगर आपको लग रहा है कि आपकी लोग चिपक रही है तो आप इस से तोबसा सा ओधाasına या खा ऊती है ऑचाप इसानि से तरह से अकतलै लेंगे कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं रखेंगे इस तरह सेprowad बेलना है यह देखिए एक पूड़ी बिल गई है तो इसी तरह से हम प्रोसेस से दूसरी पूड़ी भी भी भेल लेते हैं तो इसको में मलके आतों से बेल लेंगे फ्रेंड बहुत ही आसानी से बन जाता है नास्ता और अगर कहीं आप सफर में जा रहे हैं तब ही आप इनास्ते को बना के लिया सकती हैं दो से तीन दन तब यह नास्ता चल जाता है यह देखी इसी तरह से हम सारी पूड़ियों को बेल बेल के त्यार कर लेंगे और यह देखी मैंने आपर कुछ पूड़ियों को बेल के त्यार कर लिया है तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ इनको फ्राई कर लेते हैं तो उसके लिए मैंने आपर गैस अन करके कड़ाई में और मैं अपने पूरी डालेंगे तो एक बाद में आप दो पूरी डाल रही हूं और इसको हलके आतों से कल्ची से प्रेस करेंगे कि अब प्रेस करते हैं पूरी फूल रही है तो हम दोनों साइट से अच्छे से गोल्ड ब्राउन उने तक सेक लेंगे और यह देगी अच्छे से दोनों साइट से गोल्ड ब्राउन की हो गई है तो अब हम इनको बाद निकाल लेते हैं बहुती क्रिस्पी नास्ता बनता है फ्रेंड से तो इसी तरह से हम दूसरी पूरी भी सेक लेंगे तो इनको कि हम जैम प्रोसेस से इसी तरह से कल्ची से प्रेस करेंगे और ये देखी ये पूरी वे अच्छे से फूल गई है तो इनको कि हम दोनों साइट से इसी तरह से गोल्ड व्राउन उने तक सेक लेंगे तो यह देखिए दौन साइड से अच्छे से गोल्ड और ब्राउन की हो गई है तो इसी तरह से हम सारी पूरियों को सेख सेख के त्यार कर लेंगे यह देखिए यह पूरी भी अच्छे से फूल गई है यह भी अच्छे से गी दुन को भी निकाल देते है तो यह हमारी बहुती टेस्टी नास्तावन के त्यार है आप इसको किसी भी अचार या सब्जी से खा सकती है अगर आपको में रेसिपी अच्छी लगी है तो में रेसिपी को लाइक में चैनल को सब्सक्राइब करें एंसेयर करें फिर्म लेंगे गली रेसिपी के साथ तब ते के लिए बाई बाई